Hello Dev and you are watching my YouTube channel. So hey guys, again I'm here with the Indian Express editorial. So स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आज की वीडियो में। तो चलिए गाइस एक बार फिर से शुरू करते हैं the Indian Express के EDITORIAL के बारे में और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या दिया गया है आज के EDITORIAL में, जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो, अ, आपको पता ही होगा अभी रिसेंटली ही, अ, यूपीएससी का रिज़ल्ट आया, जिसमें अगर बात करें तो, उम, हिंदी मीडियम के जो हमारे रवि, अ, कुमार सिहाग जी हैं और, अ, और भी एक, अ, विकास धनवंता करके सर हैं, तो उनका भी अच्छा रिज़ल्ट रहा है। लगभग अठारहवीं और बाईसवीं रैंक समथिंग दोनों ही, अ, सर ने अचीव कर रखी है। तो एक, अ, अच्छा मोटिवेशन है हिंदी मीडियम के एस्पिरेंट के लिए, जो कई वर्षों से देखा गया था कि रिज़ल्ट नहीं आ रहे थे, एक प्रॉपर आईएएस बनने के लिए उस प्रकार की रैंक नहीं मिल रही थी, तो फाइनली उस प्रकार की मिथ भी टूट रही है। और कहीं ना कहीं, अ, कमी मीडियम में नहीं है, कमी हमारे, अ, कहीं ना कहीं प्रिपरेशन में होती है। और अगर हम अपनी स्ट्रैटेजी को सही करके और, अ, अगर टू द पॉइंट लिखने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली, अ, जितने लोग भी हिंदी मीडियम से एज अ हिंदी मीडियम से प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनको भी एक अच्छी रैंक प्राप्त हो सकती है। तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि चीज़ें संभव हैं, अ, it's, it's possible to achieve good rank. तो आप लोग भी ज़्यादा डिमोटिवेट मत रहा करें और कोशिश करें जनरली कि जो चीज़ भी आपको मिल रही है उससे मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करने की कोशिश करें। एंड I hope कि आप भी एक दिन सेलेक्ट होंगे और आप अपने परिवार, अपने सोसाइटी का नाम रोशन करेंगे। चलिए फिर वो तो बात की बातें हैं, ख्याली पुलाव से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम हमारे काम पे ज़्यादा ध्यान दें। चलिए फिर शुरू करते हैं आज के EDITORIAL को। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, EDITORIAL का जो टॉपिक दिया गया है वो कहा जा रहा है कि शरीफ्स गैम्बल। सब टॉपिक की बात करें तो कहा जा रहा है कि Pakistan has muddled through crisis as a new government turns to IMF for help, it faces another moment for reckoning. आइए जानने की कोशिश करते हैं क्या है ये न्यूज़। तो देखिए यहाँ पे समझेंगे हिंदी में, यहाँ पे बताया जा रहा है कि शरीफ जुआ, अब ये किस रेफरेंस में लिया गया है, न्यूज़ को पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। सब टॉपिक दिया गया है कि पाकिस्तान संकट से जूझ रहा है, जैसे ही एक नई सरकार मदद के लिए आईएमएफ की ओर रुख करती है उसे गणना के एक क्षण का सामना करना पड़ता है। तो आइए जानते हैं क्या है पूरी न्यूज़ और क्या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे इम्पोर्टेंट है चीज़ें। तो देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कहा जा रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं, बिल्कुल समझ में आएगा आपको। कहा जा रहा है कि forget for a moment the many problem between India and Pakistan that have persisted into the 75 year of partition and independence. For, uh, anyone in South Asia and beyond interested in Pakistan as a major state, it has the world fifth largest population, a valued geogra-, uh, geopolitical location, a leading role in Islamic world, and a powerful army equi-, equipped with a nuclear weapons. The real question is whether Pakistan can redeem itself. As a 7-week-old Shehbaz Sharif government turns to the International Monetary Fund to arrest the, uh, microeconomic crisis, seeks interrupted support from the armed force until the next election in the summer of 2023, and it's try to reboot its regional and global policies if you can on Pakistan prospect. तो ये जानने की कोशिश करते हैं क्या यहाँ पे ये editorial बता रहा है। तो जैसा कि यहाँ देख सकते हैं, अ, बताया जा रहा है कि भारत और पाकिस्तान के बीच, अ, कई समस्या है जो विभाजन और स्वतंत्रता के लगभग 75 वर्षों से बनी हुई है। दक्षिण एशिया के किसी भी व्यक्ति के लिए पाकिस्तान, अ, में एक प्रमुख, अ, राज्य के रूप में दिलचस्पी रखने वाले लोगों के लिए इसके पास की दुनिया का पांचवा स्थान है। अ, वहीं अगर आगे की बात करें तो ये कहा गया है कि शरीफ सरकार व्यापक आर्थिक संकट को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की ओर रुख करती है, जो कि 2023 की गर्मियों में अगले चुनाव तक सशस्त्र बलों से निर्बाध समर्थन मांगती है और क्षेत्रीय और वैश्विक नीतियों को फिर से करने की कोशिश, शुरू करने की कोशिश करती है। कुछ लोग शर्त लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की संभावनाओं पर बेशक पाकिस्तान ने अपने इतिहास में कई संकटों को झेला है, लेकिन क्या उन लोगों को प्रबंधन कर, कर सकता है जो आज सामना कर सक, अ, करते हैं। उदाहरण के लिए पीएम शरीफ ने शर्त लगाई कि क्या इस प्रकार की चीज़ें अभी, अ, पॉसिबल हो सकती हैं। आइए आगे की न्यूज़ समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है, Uh, admittedly, Pakistan has muddled through many crises in its history, but it can manage those that control today. Consider, for example, PM Sharif be that, जो कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, that by, uh, turning to the IMF, he can stabilize the economy that many are convinced is headed Sri Lanka's way. Pakistan has been the IMF, IMF before 2020 times, यानी कि 22 times to be precise, but none of the attempt to stabilize the economy with the IMF help have accompanied by a serious effort to reform and remove the deeper constraints on it. The story this time is unlikely to be any different. Sharif Decision to raise fuel prices on risk popular anger has been viewed as a bold move. His um, uh, predecessor Imran Khan had walked out of the agreement with the IMF a few months ago to prevent a political uh, backlash at home. Sharif calculus appears to be based less on credible strategy to uh, revitalize the economy than a bid to appease the army leadership and win its uh, win its support for staying on power. But the army is not known to be kind. आगे चलते हैं। Uh, kind to civilian leaders. There is a uh, speculation that it will pull the plug on the Sharif government once it implements the hard and uh, unpopular IMF demand. आइए जानते हैं क्या यहाँ पे सारी चीज़ें बताई जा रही हैं और यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ से बात हो रही है, देख सकते हैं कहा जा रहा है कि वह अर्थव्यवस्था को अस्थिर कर सकता है। कई लोग श्रीलंका के रास्ते चल रहे हैं। पाकिस्तान आईएमएफ से पहले सटीक होने के लिए 22 बार मतलब कोशिश कर चुका है, लेकिन आईएमएफ की मदद से अर्थव्यवस्था को स्थिर करने की किसी भी प्रयास के साथ सुधार या उससे गहरी बाधाओं को दूर करने में गंभीर प्रयास नहीं किए गए। इस बार कहानी कुछ अलग अलग होने की संभावना नहीं। ईंधन की कीमतें बढ़ाने और जनता के गुस्से को जोखिम में डालने के शरीफ के फैसले को एक साहसिक कदम के रूप में देखा गया। उनके पूर्ववर्ती इमरान खान कुछ महीने पहले आईएमएफ के साथ हुए समझौते से बाहर हो गए थे ताकि घर में राजनीतिक विरोध को रोका जा सके। ऐसा लगता है कि शरीफ की गणना सेना के नेतृत्व को खुश करने और सत्ता में बने रहने के लिए उसका समर्थन हासिल करने के बजाय अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने के लिए एक विश्वसनीय रणनीति आधारित है। लेकिन सेना को असैन्य नेताओं के प्रति दयालु होने के लिए नहीं जाना जाता। ऐसी अटकलें हैं कि आईएमएफ की कठोर अलोकप्रिय मांगों को लागू करने के बाद यह शरीफ सरकार को बंद कर देगी। तो इस प्रकार की कुछ चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करी जा रही हैं। और वहीं आगे की अगर बात करें तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले समझ लेते हैं यहाँ पे क्या आगे की न्यूज़ है। Just a minute, okay. So यहाँ से देखेंगे आगे ये बताया जा रहा है कि on the face of it Sharif lead a broad based coalition that has brought together both the Pakistan People Party and Pakistan Muslim League along with a host of other parties, but the army, which has never let a civilian government function effectively, is unlikely to give a free hand to Sharif. It has just dumped Imran Khan after installing him in power in 2018. What is new? There are the division within the army and a range of issues on man on a मैं यहाँ पे है ऑन managing the domestic political order, rebooting the economy and rearranging regional and in international relation. Imran Khan, who had uh, defied the GHQ on all three fronts, appeared to enjoy the considered support among the middle classes as well as within the rank of the army. To make matters worse, Pakistan's regional and international standing has been in steady uh, decline. आगे ये भी कहा गया कि this does not augur well for either Pakistan or its neighbour, but Delhi must persist persistence from turning worse in the coming days and forestall. आगे की न्यूज़ देख लेते हैं, फॉरेस्टॉल अनवांटेड क्राइसिस। देखो यहाँ पे वे फॉरवर्ड तरीके से जो बताया जा रहा है उसको आइए मैं हिंदी में आपको समझा देता हूँ। कहा जा रहा है कि शरीफ का एक व्यापक आधारित गठबंधन का नेतृत्व करते जिसने पाकिस्तान पीपल्स और पाकिस्तान मुस्लिम लीग दोनों को अन्य पार्टियों के साथ एक साथ लाया है, लेकिन सेना आ, कभी भी असैन्य सरकार को प्रभावी ढंग से काम नहीं करने दिया। शरीफ को खुली छूट देने की संभावना नहीं है। इसने इमरान खान को जो 2018 में सत्ता में स्थापित करने के बाद ही हटा दिया। हालांकि नई बात यह है कि कई मुद्दे पर सेना के भीतर विभाजन है। घरेलू राजनीतिक व्यवस्था को प्रबंधित करने, अर्थव्यवस्था को फिर से शुरू करने और क्षेत्रीय पुनर्व्यवस्थित करने पर अंतर्राष्ट्रीय संबंध का कहीं न कहीं यहाँ पे एक मजबूती होनी चाहिए। इमरान खान जिन्होंने जी एच अक्यून को तीनों मोर्चे पर ललकारा था, मध्यम वर्ग के साथ साथ सेना के रैंकों के बीच भी काफ़ी समर्थन प्राप्त करने करने के प्रतीत होते हैं। मामले को बदतर बनाने के लिए पाकिस्तान की क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्थिति में लगातार गिरावट आ रही है। यह पाकिस्तान या उसके पड़ोसियों के लिए शुभ संकेत नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में द्विपक्षीय संबंधों को और खराब होने से बचाने या अवांछित संकटों को रोकने के लिए दिल्ली को पाकिस्तान की राजनीति में सभी प्रमुख संरचनाओं की भागीदारी पर कायम रहना चाहिए। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं आज के editorial में किस प्रकार से हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के बारे में बताया जा रहा है कि, कि क्या वहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस है, किस प्रकार से वो अपनी समस्याओं से जूझ रहे हैं और क्या तरीके हैं जो अपनी समस्याओं से वो निकल सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी पॉइंट्स आपको इम्पोर्टेंट लग रहे होंगे उसको आप नोट डाउन करके रखिएगा। और यहाँ पे मैंने आपको सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करी है the Indian express के editorial को, एंड I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए फिर गाइस यहीं पे वीडियो को एंड अप करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस को ऑन कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So till then take care and see you. जय हिंद।
जय हिंद।